जय हिंद। मेरा नाम शशि मेहता है और मैं एक NCC Officer हूँ। मुझे NCC Officer बनने की प्रेरणा कैसे मिली? दरअसल मेरे पिताजी भारतीय सेना में थे। उन्होंने 28 इयर्स तक इंडियन आर्मी में सर्व किया और 1990 में वे सूबेदार मेजर के पद से रिटायर हुए। तो बचपन से ही हमने पिताजी को यूनिफॉर्म पहनते हुए देखा है, ड्यूटी पर जाते हुए देखा है, उनके साथ हमने यूनिट का बड़ा खाना अटेंड किया है, यूनिट में कैसे काम होता है ये हमने देखा है। तो वो जो एनवायरनमेंट है उससे मैं काफ़ी वाकिफ़ थी और हम जहाँ रहते थे वहाँ पर आर्मी का ट्रेनिंग एरिया था। लंबी सी रस्सी पेड़ से लटकी रहती थी और हमने जवानों को वहाँ पर एक्सरसाइज करते हुए भी देखा है। तो उसी से मुझे मोटिवेशन मिला आर्मी ज्वाइन करने का। फिर मैं जब बड़ी हुई तो कॉलेज में मैंने NCC ली, मैं NCC कैडेट बनी और NCC ट्रेनिंग के दौरान मैं सीनियर अंडर ऑफिसर भी बनी। मैंने तमाम NCC कैंप किए, NCC में परेड करना, वेपन के साथ फायर करना, बेस्ट कैडेट कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना, NCC के कल्चरल प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करना, इन तमाम एक्टिविटीज़ से मेरे अंदर आर्मी ज्वाइन करने का जुनून और भी हावी हो गया। ग्रेजुएशन के बाद मैंने यूपीएससी एग्ज़ाम की तैयारी की और उसे पास करके मैंने इंटरव्यू की तैयारी की। तो फाइनली मेरा सपना पूरा हुआ और मैं NCC में ऑफिसर बनी। ये मेरा सौभाग्य है कि मैं एक NCC Officer के रूप में इंडिया के तमाम NCC कैडेट्स को इंस्पायर कर पा रही हूँ।